Knowledge diploma electrical. तो दोस्तों, आज हम एक अलग टॉपिक पर चर्चा करेंगे। आज हम एक सरकारी नौकरी पे बात करेंगे। अभी तक आप पावर इलेक्ट्रॉनिक्स के लेक्चर्स पढ़ते आ रहे होंगे, तो ये भी बहुत ज़रूरी है, सरकारी नौकरी के लिए हम लोग पढ़ाई करते हैं। तो UPPCL में आईटीआई की यानी इलेक्ट्रीशियन के लिए वैकेंसीज आई हुई हैं, जिनका आवेदन एक जुलाई से स्टार्ट होगा। तो काफ़ी सारी वैकेंसीज हैं, ये काफ़ी अच्छा मौका है आप लोगों को सरकारी नौकरी पाने का। तो चलिए इस पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं कि क्या-क्या क्वालिफिकेशंस हैं, क्या एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस हैं, एज क्वालिफिकेशंस, क्या syllabus है, कितनी फ़ीस है, क्या और क्या इंपॉर्टेंट डेट्स हैं, इन सब के बारे में डिस्कस कर लेते हैं आज। तो ये जो नोटिफिकेशन आप देख रहे हैं स्क्रीन पर, ये हमने UPPCL की ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड किया है। तो आप भी अगर फुल नोटिफिकेशन देखना चाहते हैं तो UPPCL की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर इसको डाउनलोड करके पूरा पढ़ सकते हैं। application फॉर्म अप्लाई करने से पहले आपको पूरा का पूरा नोटिफिकेशन अच्छे से पढ़ लेना चाहिए ताकि कोई भी गलती ना हो, ठीक है। इसके अलावा आप और भी कई सारी वेबसाइट्स हैं, जैसे कि सरकारी result, free job alert, fresher world, इन सब में भी ये नोटिफिकेशन होंगे। तो चलिए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पे डिस्कस कर लेते हैं। जो वैकेंसीज आई हैं ये टेक्नीशियन के लिए वैकेंसी है UPPCL में, Uttar Pradesh power corporation limited. ये जो वैकेंसीज हैं ये ये मेनली आईटीआई वालों के लिए हैं। अगर आप सिर्फ डिप्लोमा कर रहे हैं, आपने आईटीआई नहीं किया है तो आप इसको फिल नहीं कर सकते, लेकिन आपने आईटीआई भी कर रखा है या सिर्फ आईटीआई कर रखा है तो आप इसको फिल कर सकते हैं। तो देखते हैं कितनी कितनी वैकेंसीज हैं। देखिए जो हमारी इसमें अनरिजर्व कैटेगरी की वैकेंसीज हैं वो 245 हैं, 245। और जो हमारी ओबीसी जो नॉन क्रीमी लेयर आते हैं उनकी वैकेंसी जो है वो 164 है। एससी एससी वैकेंसी 127 है, एसटी की वैकेंसी 120 है। और आर्थिक रूप से कमज़ोर सामान्य वर्ग यानी कि ईडब्ल्यूएस, ये वैकेंसीज आपकी 60 हैं। ये कैट आप लोगों को पता ही होगा, ये कैटेगरी एक नई ऐड हुई है ईडब्ल्यूएस की। तो इसका जो पे ग्रेड होगा वो हमारा सत्ताईस सत्ताईस हज़ार दो सौ यानी न्यूनतम लेवल और सेवन्थ पे कमीशन के आधार पर होगा। इसके बाद देखते हैं जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस, इसको अप्लाई करने के लिए आपके पास देखिए नोटिफिकेशन लिखा है माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश की हाई स्कूल या समकक्ष परीक्षा विज्ञान एवं गणित विषयों के साथ, यानी हाई स्कूल पास होना अनिवार्य है, जिसमें आपको साइंस और मैथ्स होना कंपलसरी है। इसके अलावा नियमित छात्र के रूप में निम्नलिखित ट्रेडों में से किसी एक ट्रेड में द्विवर्षीय अखिल भारतीय अथवा राज्य व्यावसायिक प्रमाण पत्र, यानी यानी जो द्विवर्षीय I T I I T I होता है, वो आपको इन तीन ग्रेड ट्रेड में से किसी एक ट्रेड में होना आवश्यक है। इलेक्ट्रीशियन, इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रिकल कौशल विकास के अंतर्गत ये भी कोर्स चलता है, इसमें भी इन तीन में से आपका होना कंपलसरी है। जो एजुके और अगर आयु की बात करें तो एक जनवरी 2020 को आपकी आयु न्यूनतम 18 वर्ष और अधिकतम 40 वर्ष होनी चाहिए। ठीक है, कैटेगरीज के आधार पर कुछ एज में छूट भी होती है जो इसमें यहाँ पर लिखी हुई है, नोटिफिकेशन में आप पढ़ सकते हैं। मैं केवल मेन मेन पॉइंट डिस्कस कर रहा हूँ। अगर बात करें तो ये देखिए, अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति श्रेणी के लिए ये फॉर्म जो है वो सात सौ रुपये का है। बाकी जनरल और ओबीसी कैटेगरी के लिए ये फॉर्म एक हज़ार रुपये का है। फॉर्म को आप बैंक के ज़रिए चालान जनरेट करके भी करा सकते हैं और आप फ़ी पेमेंट जो है डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड के माध्यम से भी कर सकते हैं। इसके अलावा और देखते हैं क्या क्या पॉइंट इंपॉर्टेंट्स हैं। ये देख लीजिए पॉइंट नंबर इलेवन, ये भी अच्छे से पढ़ने की ज़रूरत है। जो चयन और जो है ऑनलाइन लिखित परीक्षा के आधार पर किया जाएगा। लिखित परीक्षा को प्रश्न पत्र दो भागों में बांटा जाएगा, जिसकी अवधि तीन घंटे। पहला पेपर जो होगा वो देखिए लिखा है N I E L I T के ट्रिपल सी लेवल का, यानी ट्रिपल सी लेवल का एक कंप्यूटर का पेपर होगा। इस पेपर में आपको सिर्फ क्वालिफाई करने की ज़रूरत है। ठीक है, तो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स जो हैं वो भी इसमें लिखा लिखा होगा। पचास नंबर की परीक्षा है ये और वन बाई फोर की नेगेटिव मार्किंग है। इसमें कम से कम आपको बीस नंबर प्राप्त करना ज़रूरी है, अदरवाइज आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। आपका जो सेकंड पेपर होगा उसमें आपका मूल्यांकन नहीं होगा। अगर आप पहले ही पेपर में डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं तो आप सेकंड पेपर आप दे भी देंगे तब भी आपकी वो कॉपी चेक नहीं होगी, यानी ओ एम आर सीट आपकी जो है वो नहीं चेक की जाएगी, आप डिस्क्वालीफाई माने जाएंगे। जो सेकंड पेपर होगा, अच्छा एक बात और इम्पोर्टेंट कि फर्स्ट पेपर में अगर आप मान लीजिए क्वालिफाई से बहुत अच्छे मार्क्स भी ले आते हैं तो वो आपके मेरिट में ऐड नहीं होंगे, वो सिर्फ क्वालिफाइंग एग्जाम है। सेकंड पेपर जो होगा उसमें आपके मेन चार सब्जेक्ट होंगे। आपका सामान्य अध्ययन एवं तार्किक ज्ञान यानी कि रीजनिंग, जिसके 20 क्वेश्चंस होंगे और 20 मार्क्स के होंगे। सामान्य हिंदी जो हाई स्कूल लेवल की होगी जिसके 15 क्वेश्चन होंगे और 15 मार्क्स होंगे। सामान्य अंग्रेजी ये भी हाई स्कूल लेवल की होगी, 15 क्वेश्चन और 15 मार्क्स होंगे। अब फिर आपके आएंगे आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चन जो 150 मार्क्स के होंगे और 150 नंबर के होंगे। इसमें।
भी पॉइंट फाइव परसेंट प्रतिशत परसेंट जो है मार्क्स लाना आपको अनिवार्य होगा। यानी ऐसे अभ्यर्थी जो सड़सठ से भी कम अंक प्राप्त करेंगे वो चयन प्रक्रिया से बाहर हो जाएंगे और उससे ज़्यादा लाने पर एक मेरिट बनेगी। ठीक है, जो आपके सेंटर हैं वो देखिए आपके लखनऊ, बरेली, गाज़ियाबाद, नोएडा, गोरखपुर, वाराणसी, मेरठ और कानपुर से हैं। इन शहरों में से ही किसी एक शहर में आपकी परीक्षा होगी। तो एग्ज़ाम सेंटर जो आपके नज़दीक शहर का हो वो डाल दीजिए। एडमिट कार्ड आपको वेबसाइट से डाउनलोड करने होंगे। अब चलिए जो important डेट्स हैं वो डिस्कस कर लेते हैं। आपकी जो ऑनलाइन आवेदन की जो तिथि हैं वो एक जुलाई से आपके फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। ठीक है, एक जुलाई 2020 से फॉर्म आप भर सकते हैं और जो लास्ट डेट होगी वो 22 जुलाई 2020 होगी। उसके बाद आप फॉर्म फिल नहीं कर पाएंगे। यदि आप नेट बैंकिंग, क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड से फ़ी पेमेंट करते हैं तो वो पेमेंट भी आप एक जुलाई से 20 जुलाई तक भर सकते हैं। अगर आप बैंक चालान के ज़रिए आप अपनी फ़ीस पेमेंट करना चाहते हैं तो आपको 24 जुलाई तक भर सकते हैं। एग्ज़ाम की जो टेंटेटिव डेट है यानी अनुमानित डेट है वो अगस्त महीने का सेकंड सप्ताह है, यानी सेकंड वीक ऑफ अगस्त में ये एग्ज़ाम हो सकता है। तो ये तो थी इस इस एग्ज़ाम के बारे में जानकारी। बीच बीच में हम ऐसे लेक्चर्स आपको दिखा देते रहेंगे। अभी UPPCL में जेई की भी वैकेंसी आने वाली हैं, तो वो जब आएंगी तो उसका भी एक लेक्चर हम वीडियो डाल देंगे। तो ऐसी वीडियो के अपडेट रहने के लिए आप प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, जिससे कि आपको आने वाली वीडियोज़ का लिंक आपको पहले से ही मिल जाएगा। Okay, thank you.